विल्कम बैक फ्रेंड्स मैर चीता एससे सीजल एक जाम प्रेपरेशन में आपका फिर से स्वागत है आज हम प्रॉफिट अंड लॉस का पार्ट फोर देखेंगे उसके पहले हम कुछ बैसिक्स जान लेते हैं तो सबसे पहले प्रॉफिट अंड लॉस में कितन तरह के सेलिंग प्राइस वो होता है जैसे माल-को बेचा इसे विशिते हैं सेलींग प्राइस केला का अगर उसमें प्रॉफिट तो सेयाट प्राइस अगर प्रॉफिट 2 ऐसेँ पातेँर बैचा प्राइस बाह अका सबसे लोगा उसमें प्रॉफिट में आपका कॉस्ट प्राइस लोगा अगर यह हो गया आपका लॉस तो इसमें होगा आपका कॉस्ट प्राइस से ज्यादा तब होगा यह आपका लॉस मतलब सेलिंग प्राइस से मैक्सिमम होगा आपका यह कॉस्ट प्राइस इसमें और कॉस तो पहले हम और भी ज्यादा बता चुके हैं तो इसमें बस थोड़ा सा बेजिक उसके बाद आपस तेखें नेक्स्ट कोश्च नमबर एक आदमी है जो दो आर्टिकल को 800 रुपया मतलब दोनों आर्टिकल को अलग अलग 800 रुपया में बेजता है उसका ओन वन ही गेंस 10 परसंट सबसे पहले जो वह बेजता है उसनों वह 10 परसंट का प्रॉफिट कमाता अन दुसरे वाल में वह लॉस करता है 10 परसंट का देर फाइन प्रॉफ और प्रॉफिट और लॉस परसंट तब पूरे का प्रॉफिट और लॉस परसंट यहां पर निकालना है तो इसमें देखिए वाण एंड टू फरस्ट का सेलिंग प्रैस भी 800 है सेकेंड का भी सेलिंग प्रैस भी इक्वल हो और उसका प्रॉफिट और गेन भी इक्वल होते है इस तरह की कुश्चन में आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है सबसे पहले तो आपको 10 परसंट का इसमें आपको सेलिंग प्रैस से कोई मतलब ही नहीं है इसको आप हटा ही दो जानो ही रही कुछ सेलिंग प्रैस भी दिया तो इसमें आपको प्रॉफिट हो गया 10 परसंट का तो प्लस 10 लिखेंगे उसका आपको लॉस हो रहा है माइनस 10 का तो माल्टिप्लाइड वाइनस 10 लिखेंगे डिवाइड़ वाइन हंड्रेड तो यह आपको आ रहा है त्यून नेस्ट कोर्ष्टन नेक्स्ट कोैस्टन आपका एमान सेस्ट्व आर्टिकल 4 रह प्रीज़ एक यह को पुरान नहीं पंटा थोड़ा प्रेप तो ऑन आपको नहीं सेस्ट का यह लाग है तो इसमेंगे दो नत्यून आर्टिकल बेचता है बज़ थोंह बैचता है और लॉस इन रोपीज इसमें आपको याद रखने यह आपको रूपीज में बोल रहा नात परकेंटेस ind the आप हमेज़ा याद रखने हैं यह question का main हुआ यह आपको percentile नहीं पुछ रहा है rupees पुछ रहा है rupees तो सब सब पहले तो आप देख रहा है कि दोनों को selling price 990 रूपीज सब first का भी selling price 990 रूपीज second का भी selling price 990 रूपीज तो जैसा कि हम आपको पहले बिता इस तरह के question में पहले बाले में हमें 10% का gain हो रहा है दूसरे बाले में 10% का loss हो रहा है तो इस type के question में आपको 10 into minus 10 divided by 100 करना तो यह तो आपका आगया यह आपका आगया 1% तो यह तो आपका आगया एक हुआ 1% का loss तो इसको क्या हो रहा रहा 99% का profit 99% हुआ उसके बात फिर cp into 99 y 100 into यह दोनों को दोनों में आपको निकालना है तो दोनों को जोर के आपका है नाइंटीन हंड़ेटी और टोटल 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 सीपी आपका है 2000 तो इसमें आपका कितने का हो रहा है 20 का तो इसमें आपको loss कितने का हो रहा है 20 रुपेस का loss हो रहा है आपको loss equal to rs20 यह और आपको समझ में आया होगा नेक्स्ट कोस्चन एमांस तो आर्टिकल एक आदमी जो दो आर्टिकल बेचता है दोनों को 720 रुपेस में और वन यह गेंस 25 परसंट सबसे फसमें 25 परसंट का गेन होता है और और अधर ही लोज़ेश 25 परसंट अधर में वह 25 परसंट का लॉस करता है इसमें देखिया आपको फिर सब लॉस परसंट निकालने बहुर रहा है तो फिर यह तो सबसे यह तो पुरानी कुश्चन टाइप कहीं है दोनों का सेलिंग परैस और यह तरकेंड का भी और दोनों में परसंट का इसमें प्रॉस पर्षण कि पर्षांट के लॉसे तो पलएश 25 इंक जैसा कि आपको पहले भी बताया है तो यह वोगया दो यह यह होगया 6.25 पर्षेंट का लॉस यह आपको हो गया इस में इस एक आदमी जो कि 9 नौ रुपया में 8 बिन खरीदता है और आठ रुपया में 9 बेचता है तो इसको कितने प्रॉफिट या लॉस परसंट जो भी हो रहा है कितने का हो रहा है तो इस कोश्चिन में आपको सबसे पहलो तो देखिए कि पर्तिक में जैसे कि इसको आठ बिन खरीद रहा है तो इसको सीपी हो गया सीपी एकवाई टू आरेस नाइन में वह आठ बिन खरीद रहा है और सेल कर रहा है नौ आठ रुपया में 9 बेन तो आईस एट में वह 9 बिन खरीद रहा तो इस टैप के कुश्चिन में सबसे पहलो तो आपको आर्टिकल हमेız में रुमका करते हैं ब्रत तो रुपइस ब्राइस कें ब्रत रुपराइञ तो यह हो गया मल्टिकल री नाइन करेंगे इसमें इसमने मल्टिपलाई्वाई एट करेंगे तो यह अब को घ embinaux of the इसमें आपको कितने का हो रहा है यह मैंस 17 से निकल ना कि डिवाइड़ सोब गोंता कि यह आपका आएगा मैणस 20.98 परशेंट इसमें आपको हो रहा है 20.98 परशेंट का लॉस आपको समझ में आपको तो देल लेक्स पॉस्चिन पॉस्चिन इह मैं वाइस ओर इस एक आदमी है जो की संत्री खरीब रहा है सोलर में नौ के भवाँ से 21.24 रुपीज इसको बेच भी रहा है वाट्ड दस ही चेन परसेंट गान हो रहा है और शिरोपिज और इसमें लॉस हो रहा है वह जबाना तो इसमें आपको लुए ही करना है सब पहले था रुपीज 16 रुपीज में आपको यह हो रहा है 9 और तो है इसको 9 से मल्टिप्लाई करें, यह थोड़ा स्कून स्वी 1 स्वी 1 रूब्राइज करें अंब श्युंत कर तो इसमें थो आप प्रेसी स्वाद्यमें रूप भी 2 से श्युत्यूंड कर का लिदो पाईक्ष दो मिल्टिप्लाई इसमें भी divided into 100 तो यह आपका आ गया 2.27 परसेंट इस यह एंसर आपको समझ में आ गया होगा देन नेक्स्ट कुस्चिन एक रोसर सेल्स इस इस गुड्स अट प्रॉफित आप 10 परसेंट एक दुकांदार है जो अपने समान को दस परसेंट प्रॉफित पे बेच रहा है और यूजर प्रॉफित इस 20 परसेंट लेज और वह दुकांदार बहुत ही बेमान है वह 20 परसेंट कम तॉलता है जीतना हमारा एक्च्वल बेच वह उससे 20 परसेंट कम तॉलेगा यानि कि अगर वह आपको बोला कि हम 1000 में आपको 1000 ग्राम दे रहे हैं तो आपको दे रहा है अगर यह हम 1000 ग्राम दे रहे हैं तो यह आपको दे रहा है 800 ग्राम तो फाइंट इस ओवर और प्रॉफित और लॉस परसेंट तो आपका इसमें टोटल प्रॉफित या लॉस जो भी हो रहा है कितने का हो रहा है तो सबसे पहले तो इस टेप के कुश्चन में आप करेंगे कि अगर हम लेट 1 केजी खरीदे तो 1 रूपै में गोगने केजी को होतो कि तो वन थॉजंट केजी का कितना होगा यह पर यह आप universities लिए ट्व तो वन थॉजंट का 20 पर संट हो गया का 800 केजिए एंफान lois आपको देख रहा है कि आपको प्रॉफिट कमारा 10 पर्संट करेंगे तो यह अफको आपको क्या हो रहा है यह हो गया आपको होगी थ्री हंड़ेड रुपीज का प्रॉफिट थ्री हंड़ेड दिवाइड वाइट हंड़ेड मुल्टिप्लाइवाइड हंड़ेड इसको आप कैलकुलेट करो कि यह आपका एगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइब पर्शेंट इस इस यूर अंसर देन नेक्स्ट क्वेस्टन सेवंटीन हंड़ेड तेन रुपीज में बेचता है दस क्वाश्ट प्राइस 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 पहले जिवने इंप खरीड दुसरे को उतना इस परसंट लास अंगर पहले को यह परशन लौस पर बेचते हैं और दूसरे को 25 परशन प्रॉफिट पॉनाने में आपनाए निलस्ट कोने तो मनोरे उगाisti तनक चाहिए है क्यों है तो सबसे पहरे तो युछ सबसे पहरा उख करे कोई सफ़ॉरे कि आपक兩剛 के इन दिया हूं कि सबसे पहरे होगि सबसे है पहरे है लॉस तो पहले को 10% लॉस पे बीचते हैं तो यह आपका आ रहा है पहले को 10% लॉस पे बीच होगे तो यह आपका आएगा सेलिंग प्राइस आपका 100 इंटु 90 वाइंट्रेड इक्वल टू 90 और दूसरे को अगर अब 25 परफिट पे बीच रहा है तो लेट सीपे एक्स इंटू 125 वाइंट्रेड इक्वल टू 100 इसे लिए आपका इसको आपका इक्स इक्वल टू 80 आएगा तो आपका इसमें देख रह रूसरे कि आपको प्रोफिट हो रहा है तो दोनों को यह बेचेगा दोनों पर निकाला है तो पहले तो दोनों फ्रस्ट का प्रेस वह रहा है आपको 120 प्रेस अक्वल आपका देख रहे कि इसमें आपको 10 रुपीज का आपको profit हो रहा है पर आपको overall gain or loss परसेंट निकालना है तो सबसे पहले तो आप इसमें देख रहे हैं कि आपको 10 रुपीज का वह हो रहा है 10 रुपीज का आपको gain हो रहा है पर आपको इसको 190 में आप देख रहे हैं तो 190 में आपको वह हो रहा है 180 कोस्ट प्राइस आ रहा है पर यह आपको 1710 में निकालना है ना तो 1710 1710 by 190 multiply by 10 तो इससे आपको निकलेगा यह इससे आपको निकल रहा है यह gain जैसे कि आप रेशियो में पढ़े होंगे अगर अगर यह CP और SP का हम यह करते हैं तो यह आपका 180 यह हुआ 190 तो यह आपको रेशियो बना दिये तो टोटल तो आपका सेलिंग प्रेस आपको दे रहा है 1710 और यह दोनों का डिफरेंस आपको रहा है इसी तरह आपको इसमें cost price में निकालना तो 1710 divided by 190 इंटू 180 तो यह आपका आज आएगा 25 वाइ 3 पर्शंट इस इस यूर अंसर आई होप यह आपको समझ में आया होगा तो देख आपने यह कितना easy है यह निकालना आई होप कि यह आपको सारे concept आपको समझ में आ गया होंगे अगें रिपीट कर रहे हूं हमेशा सारे चेप्टर की concept इस्तिमाल करने आज कर जो questions आ रहे हैं वो direct question नहीं आ रहे हैं questions को घुमाया जा रहा है so please हर चेप्टर के concepts को strong करो सिर्फ concepts को strong करेंगो तो यह आपको बहुत फायदा करेंगा फीर से मैं आपको करेंगो प्लीज फ्रेंड्स आप हमारे जो भी आपको पसंद आया है तो आप उसे लाइक करेंगे आप इसे कमेंट कर सकते हो अगर आपको कुछ भी कुछ भी प्रोब्लम हो तो आप उसे हमें comment में भेज सकते हो हमारा फेस्बूक आइडी भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आपका सुझाई ही हमें प्रोच साहित करता है अगर आपको पसंद आप इसे पक्का लाइक करना अपने दोस्तों को बताना एंड बाए थैंक यू